Hello and welcome friends, आज की ये वीडियो Microsoft Excel को ले करके, आएज दिखते हैं Excel में खाथ क्या है, यहाँ पर दिख सकते हैं, यह लिखा हुआ है मीटर, और यहाँ पर दिया गया है सेंटी मीटर, ठीक है, समस्या यह है कि हम इसको सेंटी मीटर में कनवर्ट करना चाहते हैं, तो आप कहेंगे यह कौन सी बड़ी बात है पांच मीटर में कितने सेंटी मीटर होते हैं तो उसे गुड़ा कर देंगे तो आ जाएगा 500 सेंटी मीटर लेकिन यही चीज जो है कॉंप्लेक्स होते जाएगी जैसे अब यह इंच दिया गया अब इसको मीटर में करना है मीटर दिया गया है किलो मीटर में करना है तो इसमें दिक्कत आ सकती है तो आए देखते हैं इसको कैसे करेंगे सबसे पहले कोई भी फॉर्मूला फंक्शन इक्वल टू के निसान से श होता है हमने मीटर से हमेν जाना है स्टारों यह देखना है कि यह किह मिटर में दिया हुआ है यहां पर हमें मीटर ही लेना हैeler का कोड्य क्या होता मैं बता देता ही मी नहीं हना है ही दिया हुआ है देखे ना मीटर में ही यह दिया हुआ है और हमें किसमें convert करना है सेंटी मीटर में तो यहां पे लिखते जाएं वह इहां पे सेंटी मीटर में convert करता चलेगा जाते यहां पर देख सकते हैं यहां पर यहां पर सुपती हो यह इसको भी कर लेते हैं तो यह दिखिए अब आपको खाली यहां यहां से ड्रैक भर करवाना है और ड्राइक करवाते ही यह सब सेंटेमीटर्ज कर जाएगा इसी तरह किसे इंच है तो पर कपर करनाक मैं तो क्या लगा लगा आपको क्या करनाना है क्या लिखना एकिन का कोड़ क्या होता है एक अगर आप गलत लिख देंगे ठीक है तो आंसर नहीं आएगा ठीक है जैसे मैंने आपको centimeter और वो बताया है तो inch के लिए आपको आई एन लिखना है इंच में ही दिया हुआ है और इसको meter में convert करना है तो यह जो भी लिखेंगे ना इसको यहां से ड्रेक कर वा लेंगे तो यह मीटर में convert करता चलेगा अब यह मीटर है और किलो मीटर है तो यहां पर आते हैं और फिर वही अब यह point में आएगा zero point में आएगा देखिए यहां पर यह इस तरीके से आ रहा है ठीक है उमीद करता हूँ कि यह पूरी वीडियो आपको समझ में आई होगी कि यह आपको किस किस तरीके से करना है और कैसे कैसे करना है ठीक है तो चलिए मिलते हैं next वीडियो में उमीद कर आए तो शियर कीजेगा, thank you for watching this video